सिर्फ दो चम्मच तेल से गोवी को आपने शायद ही इससे पहले ऐसे करके कभी बनाई होगी और इसका टेस्ट इतना बढ़िया है कि धाबे वाली गोवी मसाला भी फीका लगेगा तो यहां मैंने ये दो मीडियम साइज की गोवी ली है तो पहले जो ये डंटल है इसे हम काट के निकाल देंगे और ये जितना भी पत्ता बगेरा है इसे तोर के साफ कर लेंगे ये देखिए गोवी को मैंने अल्रेडी धोके लिया है तो इसे फीज से धोने की जरूरत नहीं है और यहां मैंने पानी को उबाल ली है अब इसमें एक छोटी चमच नमक और एक चोथाई छोटी चमच हल्दी पाउडर डालेंगे और ये दोनों गोवी को ऐसे उल्टा करक इस उबले हुए पानी में डाल देंगे नमक और हल्दी डालने से इसमें अगर कोई कीरा वगेरा रहेगा तो वो सारा निकल जाएगा और अब इसे धक के लो फ्लेम पर करीबन पांच मिनिट उबाल लेंगे ये देखिए गोवी थोड़ा बहुत सौफ्ट हो चुका है तो अब इसमें एक मीडियम साइस की टमाटर, दो प्यांस, तीन कश्मिरी लाल मिर्च और एक कप हरे मतर डालेंगे और कराई को ढखके मीडियम फ्लेम पर इन सारे चीजों को करीबन दस मिनिट उबाल लेंगे ये देखिए सारे चीजे अच्छे से सौफ्ट हो चुकी है तो अभी पानी को छानके इने निकाल लेंगे प्यास टमाटर को ऐसे उबाल के अगर आप इस सब्जी को बनाएंगे तो ना सिर्व ये कम से कम तेल में बनेगा बलकि टाइम भी इसमें आपको काफी कम लगेगा और ये जो मैंने कश्मिरी लाल मिर्च इसमें डाली है अगर आ इदर गोवी भी ठंडा हो चुका है तो इसे हम ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे इसे आप मिक्सी में बिल्कुल भी मत डालना फिर इसका पेस्ट बन जाएगा ऐसे दद्रासा नहीं रहेगा और हम सिर्फ ये जो फूल है इसे ही ग्रेट करके लेंगे ये जो डंटल है इसे ह हमें यूज नहीं करना है इसे ही गोवी खाने के बाद एसेडिटी वगेरा का प्रॉब्लम होता है और इदर टमाटर प्यास भी ठंडा हो चुका है तो अभी ये टमाटर की छिलका निकाल लेंगे और इसे इस मिक्सी के जार में डाल देंगे और साथ में डालेंगे ये बहुत अच्छे से फाइन पेस्ट बन जाएगा ये देखिए कितना पढ़िया पेस्ट बन गया है अब कराई में बस दो चमश तेल डालेंगे और तेल हलका सा गरम होते ही इसमें डालेंगे एक चोथाई छोटी चमश हींग आधी छोटी चमश जीरा एक बड़ी चमश बा बाद फिर ऐसे बारी काटके लिया है इसे लेसुन का फ्लेवर बहुत अच्छे से निकल के आता है और बाकी के सारे चीजों को भी मैंने ऐसे बारी काटके ही लिया है तो इन सब को हम कुछ देर भूनेंगे लो फ्लेम पर मतलब अद्रग लसुन का हमें पूरा कलर चेंज करना है पस थोड़ी देर भून लेंगे ताकि इन सब का फ्लेवर तेल में बहुत अच्छे से आ जाए यह देखिए अद्रग रसुन भून चुका है तो अब यह जो प्यास टमाटर की पेस्ट मैंने बनाई थी वह सारे के सारे इसमें डाल देंगे और साथ में प्यास टमाट और एक छोटी चमस धनिया पाउडर और अब मीडियम फ्लेम पर हम इने कुछ देर तक भूनेंगे मतलब यह तो अभी थोड़ा पतला है तो इसे हमें थोड़ा थिक थिक सा बनानी है अगर आप साबुत कश्मीरी मीच के वज़ाए कश्मीरी लाल मीच पाउडर डाल रहे ह तो अभी इन सूखे मसालों के साथ ही डाल देना यह देखिए मसालों के उपर हल्का हल्का सा तेल दिख रहा है और देखिए यह काफी थिक भी बन चुका है तो अब इसमें यह सारे ग्रेट की हुई गोवी को डाल देंगे और अब मीडियम फ्लेम पर ही इसे हम पहले अच्छे से सारे मसालों के साथ मिलाएंगे और फिर थोड़ी देर इसे भून लेंगे मतलब अभी तो यह बहुत ही गिला गिला सा है तो इसे हमें पूरी तरह से सुखाना होगा तब ही इसका जो टेस्ट है वह बहुत बढ़िय चुका है और देखिए यह पैन भी छोड़ने लगा है तो अभी हमें इसे और भूरना नहीं है तो अब इसमें यह सारे उबले हुए हरे मतर को भी डाल देंगे और साथ में डालेंगे करीबन आधा कप पानी यह गोभी कीमा मतर बहुत ज्यादा पतला नहीं बनता है लेकि को अच्छे से मिलाने के बाद अब हम इसे धक के करीबन पांच से साथ मिनिट पकने देंगे यह देखिए यह गोभी कीमा मतर आल्मोस्ट हमारा बन चुका है बस अब लास्ट में इसमें आधी छोटी चमच गरम मसाला डेर बड़ी चमच फ्रेश क्रीम और थोड़ी सी धन जरूर बताना और ऐसी ही कम से कम तेल की रेसिपी अगर आपको देखनी है तो जरूर कॉमेंट करना चलिए मिलते के लिए नए वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार